दोस्तों, अगर हम बात करें CorelDRAW 2021 वर्जन की और बात करें 2024 वर्जन की, तो इसमें इतना ज़्यादा तो चेंज नहीं किया गया है। लेआउट लगभग सेम आपको मिलेगा, लेकिन जो कमियां 2021 के अंदर थीं उसको 2024 में यहाँ पर कंप्लीट तरीके से फुलफिल कर दिया गया है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं CorelDRAW के layout menu के बारे में। आज की इस वीडियो में हम आपको CorelDRAW के layout menu के सभी ऑप्शंस के बारे में यहाँ पर डीपली इंफॉर्मेशन देने वाले हैं, तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा, ये वीडियो आपके बहुत ही काम आने वाली है। दोस्तों, अगर आप ग्राफिक डिज़ाइनिंग सीखने में इंटरेस्टेड हैं और CorelDRAW सीखना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। हमारी प्लेलिस्ट में जाकर के आप CorelDRAW के सभी Option को यहाँ पर देख सकते हैं। एक एक करके हमने सभी Option के बारे में यहाँ पर वीडियोस अपलोड की हैं। तो दोस्तों, इसके लिए आप हमारी प्लेलिस्ट में जाकर के CorelDRAW के सभी Option के बारे में यहाँ पर जान सकते हैं। इसके अलावा हमने यहाँ पर काफ़ी सारे logo बनाने के डिज़ाइंस भी आपको दे रखे हैं। दोस्तों, इस प्लेलिस्ट के अंदर हमने CorelDRAW को बेसिक लेवल से स्टार्ट किया है कि आप किस तरीके से लोगोज बना सकते हैं और किस तरीके से CorelDRAW के सभी Option का यहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, layout menu पर जैसे हम यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं इसमें सबसे पहला Option आपको मिलता है Insert pages का, यानी आप अपने corel में कितने pages insert करना चाहते हैं। इस Option पर जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने यहाँ पर एक डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा और यहाँ पर आपसे पूछा जाएगा कि आपको कितने pages यहाँ पर इंसर्ट करने हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं, मान लीजिए हमने यहाँ पर फाइव पेजेस डाल दिया, यानी पांच pages हमें यहाँ पर इंसर्ट करने हैं। और यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको दो Option दिखाई देते हैं, बिफोर और आफ्टर का। इसका मतलब ये हुआ कि जो हमारे पास यहाँ पर अभी एक नंबर का पेज यहाँ पर इंसर्ट है, उसके पहले आपको पेज चाहिए या उसके बाद आपको पेज चाहिए। तो यहाँ पर हम आफ्टर को सिलेक्ट करके रखते हैं कि पेज नंबर एक को छोड़ करके उसके आगे यहाँ पर pages insert होने चाहिए। इसके अलावा यहाँ पर आप देख सकते हैं एग्जिटिंग pages का मतलब ये है कि आपके सामने पहले से ही यहाँ पर एक पेज इंसर्ट है, इसको छोड़ करके पांच और pages आपके यहाँ पर इंसर्ट होंगे। नीचे की तरफ आप यहाँ पर देख सकते हैं page size का आपको Option दिखाई देता है, जिसमें आप अपने हिसाब से अपने paper size को यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। तो बाय डिफॉल्ट हमने यहाँ पर ए फोर पेपर को ही सेलेक्ट करके रखा हुआ है। और इसके अलावा यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको हाइट और विड्थ का भी एक Option दिखाई देता है, जिसमें आप अपने हिसाब से अपने पेज को कस्टमाइज भी कर सकते हैं। जो भी हाइट और विड्थ आपको यहाँ पर रखनी है, हाइट विड्थ आप यहाँ पर सेटअप कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर आप देख सकते हैं पैरामीटर भी आपको यहाँ पर मिल जाता है, जिसमें आप अपने pages के पैरामीटर को सेट कर सकते हैं, चाहे आप इंचेस में करना चाहें, पिक्सल में करना चाहें, फीट में करना चाहें या फिर यार्ड्स में करना चाहें। तो फिलहाल हमने यहाँ पर मिलीमीटर को ही रखा हुआ है। और इसके अलावा यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको यहाँ पर ओरिएंटेशन का भी Option दिखाई देता है, जिसमें आप अपने pages को लैंडस्केप या फिर पोर्ट्रेट में यहाँ पर इंसर्ट कर सकते हैं। तो हम फिलहाल इसे यहाँ पर पोर्ट्रेट को सिलेक्ट करते हुए यहाँ पर ओके वाले बटन पर जैसे क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं फर्स्ट पेज को इसने छोड़ दिया। उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर हमारे सामने पांच pages और इंसर्ट हो चुके हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं एक नंबर का पेज हमारे पास पहले से ही इंसर्ट था, उसके अलावा दो से लेकर के छह pages यहाँ पर हमारे सामने इंसर्ट हो चुके हैं। तो इस तरीके से आप इस Option का यहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर जैसे ही आप वापस से क्लिक करेंगे तो दूसरा Option आपको यहाँ मिलता है duplicate page का। जैसे मान लीजिए हमने यहाँ पर पेज नंबर वन पे कोई ऑब्जेक्ट यहाँ पर क्रिएट कर रखा है और हम चाहते हैं कि हमने ये जो ऑब्जेक्ट बना रखा है पेज नंबर वन पे, इसी पेज नंबर वन का एक duplicate page हम यहाँ पर इंसर्ट करना चाहते हैं। तो उसके लिए आपको यहाँ पर इस पेज को सेलेक्ट करके रखना है और इसके बाद आपको आना है लेआउट पर। लेआउट पे आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई दे जाता है Duplicate page का। इसके अलावा यहाँ पर भी आप देख सकते हैं पेज के ऊपर जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको एक ड्रॉप डाउन का ऑप्शन दिखाई देगा। इस पर क्लिक करते ही आपको यहाँ पर भी Duplicate page का एक ऑप्शन दिखाई दे जाता है। इस पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई देता है बिफोर सिलेक्टेड pages. उस पेज के बिफोर में आपको डुप्लीकेट कॉपी यहाँ पर करनी है। इसके अलावा आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको मिलता है आफ्टर सिलेक्टेड पेज, यानी जो आपने pages यहाँ पर सेलेक्ट कर रखा है इसके बाद आपको इस ऑब्जेक्ट की कॉपी करनी है। और तीसरा ऑप्शन आपको यहाँ पर मिल जाता है टू न्यू डॉक्यूमेंट, यानी एक नए पेज पर आपको ये डॉक्यूमेंट यहाँ पर इंसर्ट करना है। तो हम यहाँ पर सेलेक्ट करके रखते हैं आफ्टर सिलेक्टेड pages और उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको दो ऑप्शन यहाँ पर मिल जाते हैं। सबसे पहला ऑप्शन आपको यहाँ मिल जाता है कॉपी लेयर ओनली, यानी जो भी आपने pages यहाँ पर सेलेक्ट कर रखा है उसकी केवल लेयर को ही ये कॉपी करेगा। उसके अलावा नीचे की तरफ आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको दूसरा ऑप्शन दिखाई देता है copy layer and their content, यानी जो भी कंटेंट हमने इस पेज पर यहाँ पर क्रिएट कर रखा है एज it is यहाँ पर डुप्लीकेट हो जाए। तो हम इस वाले ऑप्शन को सेलेक्ट करते हुए जैसे यहाँ पर ओके बटन पे क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं पेज नंबर दो पे हमारा यहाँ पर as it is document insert हो चुका है। पेज नंबर वन पे अगर हम क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं वही सेम डॉक्यूमेंट हमें यहाँ पर दिखाई दे रहा है और पेज नंबर टू पर इसने इसकी डुप्लीकेट कॉपी यहाँ पर कर दी है। आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारे पास फिलहाल छह pages थे जिसमें एक पेज यहाँ पर और बढ़ गया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं सात pages हमें यहाँ पे दिखाई दे रहा है। तो इस तरीके से आप अपने किसी भी पेज का डुप्लीकेट कॉपी आप यहाँ पर कर सकते हैं। तो दोस्तों इसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं आपका जो नेक्स्ट ऑप्शन यहाँ पर दिखाई देता है rename pages का। इस पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपका जो भी पेज यहाँ पर सिलेक्टेड होगा उसका नाम आप यहाँ पर बदल सकते हैं। जैसे मान लीजिए हम यहाँ पर टाइप कर देते हैं एक्सेल और उसके बाद जैसे ही हम यहाँ पर ओके वाले बटन पर क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं पेज नंबर वन का जो नाम था वो यहाँ पर एक्सेल हमने यहाँ पर रीनेम कर दिया है। इसके अलावा यहाँ पर क्लिक करके आप वापस से इसे चेंज करना चाहें तो rename page पर क्लिक करके इसे वापस से यहाँ पर चेंज कर सकते हैं। इसके अलावा नेक्स्ट ऑप्शन की अगर हम बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं नेक्स्ट ऑप्शन हमें यहाँ मिलता है delete page का। इस पर क्लिक करते हुए आप अपने पेज को यहाँ पर डिलीट भी कर सकते हैं। जैसे सबसे पहला ऑप्शन मिलता है delete page का, यानी अगर आप सिंगल एक ही पेज को डिलीट करना चाहते हैं तो आपको पेज नंबर यहाँ पर सेलेक्ट करना है और ओके बटन पे क्लिक कर देना है। आप यहाँ पर देख सकते हैं एक्सेल नंबर का पेज हमारे यहाँ पर डिलीट हो चुका है। इसके अलावा यहाँ पर आप देख सकते हैं दूसरा जो ऑप्शन यहाँ पर हमें मिलता है वो मिलता है थ्रू pages का, यानी पेज नंबर एक से लेकर के मान लीजिए हमें पेज नंबर तीन तक डिलीट करना है तो हम यहाँ पर पेज नंबर तीन को सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके अलावा मान लीजिए आप पेज नंबर दो से लेकर के पेज नंबर चार तक डिलीट करना चाहते हैं वो आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। और उसके बाद जैसे यहाँ पर ओके बटन पर क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं वो सभी pages यहाँ पर डिलीट हो गए हैं जो हमने यहाँ पर सेलेक्ट किए थे। इसके अलावा नेक्स्ट ऑप्शन की अगर हम बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको नेक्स्ट ऑप्शन मिलता है go to pages का। इस पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है कि आप कौन से पेज पर जंप करना चाहते हैं। अगर आपने यहाँ पर बहुत सारे pages इंसर्ट कर रखे हैं तो इसकी मदद से आप किसी भी पेज पर डायरेक्टली जंप कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए हम पेज नंबर वन पर जाना चाहते हैं तो हमने पेज नंबर वन टाइप किया और ओके बटन पर जैसे हम क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं ये हमें पेज नंबर वन पर ले आ चुका है। इसी तरीके से हम किसी भी pages पर यहाँ पर जंप कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको यहाँ पर ऑप्शन मिलता है insert page Number का। यहाँ पर आप देख सकते हैं आपका ऑप्शन मिलता है On active layar, यानी कहने का मतलब ये है कि जो अभी प्रेजेंट में हमारे पास पेज ओपन है, केवल हम उसी के ऊपर ही पेज नंबर डालना चाहते हैं, तो इस Option का आप यहाँ पे इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे हम इस पर क्लिक करेंगे तो आप नीचे की तरफ देख सकते हैं पेज नंबर वन हमें यहाँ पर दिखाई दे रहा है। अगर हम पेज नंबर दो पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कोई भी पेज नंबर हमें यहाँ पर नहीं दिखाई देता। इसके अलावा हम इसे वापस से यहाँ से डिलीट कर देते हैं और उसके बाद लेआउट में जाकर के यहाँ पर वापस से पेज नंबर पर आते हैं और यहाँ पर आपको सेकंड Option दिखाई देता है ऑल pages का। इस पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो हमने यहाँ पर जितने भी pages ले रखे हैं, आप यहाँ पर देख सकते हैं हमने यहाँ पर तीन pages इंसर्ट कर रखे हैं। तो पेज नंबर वन पर आपको यहाँ पर दिखाई देगा, पेज नंबर वन हमें दिखाई दे रहा है। पेज नंबर टू पर जैसे हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं पेज नंबर दो अपने आप यहाँ पर आ गया और पेज नंबर तीन पर जैसे हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं पेज नंबर तीन यहाँ पर अपने आप शो हो चुका है। तो इस तरीके से आप इन Option का यहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा हम यहाँ पर कंट्रोल जेड करके एक बार वापस से पीछे चले जाते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं अभी हमारे किसी भी पेज पर कोई भी पेज नंबर यहाँ पर नहीं है और यहाँ पर देख सकते हैं हम पेज नंबर तीन पर इस समय है और इसके बाद हम जाएंगे वापस से लेआउट पर और यहाँ पर आप देख सकते हैं हमें नेक्स्ट Option मिलता है on all odd pages का, यानी जितने भी ऑड pages होंगे उसके ऊपर ही केवल पेज नंबर आएंगे, इवन पेज पर यहाँ पर पेज नंबर नहीं आएगा। जैसे हम जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं पेज नंबर तीन हमें यहाँ पर दिखाई दे रहा है क्योंकि पेज नंबर तीन एक ऑड पेज है। इसके अलावा यहाँ पर हम अगर एक और पेज को इंसर्ट करते हैं, जैसे हमने यहाँ पर इंसर्ट पेज आफ्टर को सेलेक्ट किया तो यहाँ पर आप देख सकते हैं पेज नंबर चार पर यहाँ पर कोई भी पेज नंबर इंसर्ट नहीं हुआ। इसके अलावा हम यहाँ पर एक और पेज को अगर इंसर्ट करते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं पेज नंबर फाइव यहाँ पर अपने आप आ चुका है, क्योंकि जितने भी हम यहाँ पर ऑड pages को इंसर्ट करेंगे उस पर बाय डिफॉल्ट यहाँ पर ये ऑटोमेटिक नंबर देता चला जाएगा। तो दोस्तों इस तरीके से आप ऑड pages का यहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हैं। इसी तरीके से हम इसे वापस से कंट्रोल जेड करके वापस से पीछे चले जाते हैं और इसके बाद हम आपको बताते हैं इवन नंबर पेजेस के बारे में। तो हम फिलहाल यहाँ पर तीन नंबर पेज को डिलीट कर रहे हैं। पेज नंबर दो हमने यहाँ पर सेलेक्ट करके रखा हुआ है जो कि इवन नंबर पेज है। और इसके बाद हम यहाँ पर वापस से लेआउट में जाएंगे और यहाँ से जाएंगे हम वापस से Insert pages पर और यहाँ पर आपको मिल जाएगा ऑल इवन pages का Option. इस पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं पेज नंबर दो एक इवन पेज है जो हमें यहाँ पर नंबर दिखाई दे रहा है। इसके अलावा यहाँ पर अगर हम कोई एक और पेज इसको इंसर्ट करते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कोई भी नंबर इंसर्ट नहीं हुआ क्योंकि ये जो हमारा पेज नंबर है वो यहाँ पर ऑड नंबर है। और जैसे हम यहाँ पर एक और पेज को इंसर्ट करते हैं जो कि हमारा इवन नंबर है फोर नंबर, वो आप यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर पेज नंबर अपने आप आपको शो हो जाएगा। तो दोस्तों इस तरीके से आप इवन और ऑड pages का इस्तेमाल कर सकते हैं CorelDRAW के अंदर। इसके अलावा अगर हम नेक्स्ट Option की बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे सामने यहाँ पर एक और Option मिलता है page number settings का, जिसमें आप यहाँ पर देख सकते हैं सबसे पहला Option हमें यहाँ पर मिलता है स्टार्ट एट नंबर का, यानी जब भी हम पेज नंबर को यहाँ पर इंसर्ट करेंगे तो एक नंबर पेज से यहाँ पर ये स्टार्ट होना चाहिए। अगर आप यहाँ पर चेंज करना चाहें, दो नंबर या तीन नंबर पेज रखना चाहें तो वो भी आप यहाँ से कर सकते हैं। इसके अलावा बाय डिफॉल्ट हम इसको वन ही रहने देंगे। नीचे की तरफ आपको मिलता है स्टार्ट ऑन पेज का एक Option, यानी अगर आप ये चाहते हैं कि भाई पेज नंबर वन पर कोई भी पेज नंबर ना आए, पेज नंबर दो से पेज नंबर स्टार्ट होना चाहिए, तो वो भी आप यहाँ पर सेटअप कर सकते हैं। नीचे की तरफ आपको यहाँ पर स्टाइल मिल जाता है। अगर आप नंबर की जगह रोमन वैल्यू चाहते हैं कि भाई आपके pages के ऊपर रोमन वैल्यू यहाँ पर इंसर्ट होनी चाहिए तो वो आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके अलावा आप अल्फ़ाबेट ए बी सी डी और स्मॉल या कैपिटल में भी आप यहाँ पर इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। तो आप अपने सुविधा अनुसार जो भी सेटिंग्स यहाँ पर चेंज करेंगे उसके हिसाब से पेज नंबर यहाँ पर वर्क करेगा। तो फिलहाल हम यहाँ पर इसे कोई सेटिंग्स चेंज नहीं करने वाले हैं। तो दोस्तों इसके बाद हम बात करते हैं लेआउट के एक और ऑप्शन के बारे में। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमें एक ऑप्शन मिलता है document option का। इस पर जैसे हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे सामने साइजेस दिखाई देंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं विथ हमारा 210 mm है और हाइट हमारी 297 mm है। इसके अलावा यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको काफी सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं जिसकी मदद से आप अपने पेज के साइज को यहाँ पर सेटअप कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं अगर आप एक बुक क्रिएट कर रहे हैं तो बुक के हिसाब से आपको यहाँ पर pages दिखाई देगा। इसके अलावा अगर आप एक बुकलेट क्रिएट कर रहे हैं तो बुकलेट के हिसाब से आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको pages का सेटअप यहाँ पे मिल जाएगा। इसके अलावा अगर यहाँ पर टेंट कार्ड का आप इस्तेमाल करना चाहते हैं यानी टेंट कार्ड बनाना चाहते हैं तो उसके हिसाब से भी आपको यहाँ पर साइज बाय डिफॉल्ट मिल जाएगा। आप इसका इस्तेमाल करके इजीली इसको क्रिएट कर सकते हैं। जैसे आप यहाँ पर ओके वाले बटन पर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं ये वही साइज यहाँ पर सेट हो जाएगा जो साइज यहाँ पर आपको दिखाया गया था। यानी यहाँ पर आप देख सकते हैं इसकी जो हाइट है वो 210 mm और विथ 297 mm यहाँ पर ए फोर साइज पेपर पर आपको यहाँ पर मिल जाती है। इसके हिसाब से आप अपने बुकलेट को या फिर अपने टेंट कार्ड को यहाँ पर क्रिएट कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपको कुछ बने बनाए टेम्पलेट्स या बने बनाए फॉर्मेट के साइजेस मिल जाते हैं जिसके इस्तेमाल से आप अपने बुक को या फिर आप अपने बुकलेट को यहाँ पर आसानी से क्रिएट कर सकते हैं। इसी तरीके से अगर हम नेक्स्ट ऑप्शन की बात करें तो यहाँ पर आपको मिलता है page size का एक ऑप्शन और यहाँ पर आप अपने पेज के साइज को यहाँ पर कस्टमाइज कर सकते हैं, अपने हिसाब से जो भी page size चाहिए उसको सेट कर सकते हैं। इसके अलावा आप चाहें तो अपने page size को यहाँ से डिलीट भी कर सकते हैं। पैरामीटर वगैरह आप यहाँ पर आसानी से चेंज कर सकते हैं और यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका रेजुलेशन भी आपको यहाँ पर मिल जाता है। जो भी रेजुलेशन आप यहाँ पर रखना चाहें अपने हिसाब से उतने रेजुलेशन को रखते हुए, उतने डीपीआई में रखते हुए आप अपने ऑब्जेक्ट को यहाँ पर क्रिएट कर सकते हैं। तो फिलहाल इस सेटिंग्स को भी हम यहाँ पर स्किप कर रहे हैं। इसकी डीपली इन्फॉर्मेशन मैं आपको एक नई वीडियो बना करके दूंगा। इसके अलावा हम यहाँ से आगे बढ़ते हैं। लेआउट पर जैसे हम क्लिक करेंगे तो नीचे की तरफ आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ से भी आप अपने पेज के लेआउट को यहाँ पर चेंज कर सकते हैं। तो फिलहाल हम इसे बाय डिफॉल्ट जो साइज था हमारा उसी को रखते हुए हम यहाँ पर आगे बढ़ने वाले हैं। और नीचे की तरफ आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको एक और ऑप्शन मिलता है page background का। दोस्तों page background पर जैसे हम यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सबसे पहला ऑप्शन मिलता है आपको यहाँ पर सॉलिड का। यानी अगर आप अपने पेज के बैकग्राउंड में कोई भी कलर फिल करना चाहते हैं तो यहाँ पर सॉलिड पर क्लिक करते हुए यहाँ से आप कोई भी कलर पिक कर सकते हैं। जैसे आप यहाँ पर ओके वाले बटन पर क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं आपके पेज के बैकग्राउंड में ये कलर फिल हो चुका है। इसके अलावा यहाँ पर आप देख सकते हैं आप जितने भी pages पे क्लिक करेंगे, चाहे पेज नंबर वन पे, पेज नंबर टू पे, ये बाय डिफॉल्ट आपका हर एक पेज पर यहाँ पर बैकग्राउंड में कलर फिल हो जाएगा। इसी तरीके से अगर आप यहाँ पर कोई पिक्चर लगाना चाहते हैं तो बैकग्राउंड पर वापस से जाइए, यहाँ पर बिटमैप को सेलेक्ट करिए और यहाँ पर ब्राउज पे जाकर के आप अपनी पिक्चर को यहाँ पर ओपन कर सकते हैं।
तो जैसे मान लीजिए हमने यहाँ पर अपनी एक पिक्चर सेलेक्ट कर ली है, उसके बाद जैसे हम यहाँ पर ओके वाले बटन पर क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं हर एक पेज पर हमें हमारी यहाँ पर पिक्चर दिखाई दे रही है। तो इस तरीके से आप अपने पेज के बैकग्राउंड में भी कोई इमेज या फिर कोई भी बैकग्राउंड कलर यहाँ पर सेट कर सकते हैं। इसके अलावा हम यहाँ से इसे रिमूव करना चाहें तो वापस से page background पर जा करके इसे यहाँ पर नो बैकग्राउंड सेलेक्ट करते हुए ओके पे क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं जो भी बैकग्राउंड कलर या फिर जो भी हमने इमेज यहाँ पर सेट की थी वो यहाँ से हट जाएगी। नेक्स्ट ऑप्शन की अगर हम बात करें तो यहाँ पर आपको मिलता है border and grommet का एक ऑप्शन। इस पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको border का एक ऑप्शन मिल जाता है। जैसे मान लीजिए हम फिलहाल हम यहाँ पर gromment को हटा देते हैं और इसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं border का एक ऑप्शन आपको मिल जाता है। अगर हम border को भी हटा देते हैं, कोई भी border यहाँ पर हमें नहीं मिलता है। अगर हम इसे सिलेक्ट करने की कोशिश करते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कोई भी border अभी हमारे पास यहाँ पर नहीं है। हम वापस से लेआउट पर जाएंगे, border and grommets पर वापस से क्लिक करेंगे तो हम यहाँ पर ऐड border को सेलेक्ट करते हुए यहाँ पर आप देख सकते हैं पेज का टाइप हमें दिखाई दे रहा है। पेज कलर यूज करना चाहते हैं तो कलर में आपको border यहाँ पर मिल जाता है। इसी तरीके से पेज के ऊपर अगर आप चाहते हैं कि भाई आपका जो पेज है वो हाइड होकर के border आपको दिखाई दे तो उस तरीके से आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। और उसके बाद जैसे हम यहाँ पर ओके वाले बटन पर क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं आपका पेज का साइज यहाँ से एक्सटेंड हो गया और यहाँ पर border भी आपका यहाँ पर ऐड हो चुका है, बट अभी आपको यहाँ पर दिखाई नहीं दे रहा है। इसको देखने के लिए हम व्यू पर जाएंगे और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलता है वायर फ्रेम का। इस पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको border यहाँ पर दिखाई दे जाएगा। अगर आप चाहें तो किसी भी border को सिलेक्ट करके इसके अंदर कलर भी आप फिल कर सकते हैं और वापस से व्यू में जाकर के जैसे आप इसे इनहेंस करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका border यहाँ पर बन चुका है। तो इस तरीके से आप अपने हिसाब से इसे कम या ज्यादा करके, इसकी हाइट को कम या ज्यादा करके border यहाँ पर क्रिएट कर सकते हैं। इसके अलावा हम इसे वापस से यहाँ से डिलीट कर देते हैं और उसके बाद हम बात करते हैं ग्रोमेंट्स की। तो हम जैसे ही वापस से लेआउट ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको नेक्स्ट ऑप्शन यहाँ पर मिल जाता है ग्रोमेंट्स का। इस पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको यहाँ पर ग्रोमेंट का ऑप्शन दिखाई देता है। ग्रोमेंट होता क्या है वो हम सबसे पहले जान लेते हैं। दोस्तों जब भी आप कोई ऐसा ऑब्जेक्ट क्रिएट कर रहे हैं जिसमें आपको एक सीक्वेंस में पार्टिकुलर हॉल बनाना होता है तो उस केस में हम यहाँ पर ग्रोमेंट का इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको प्लेसमेंट एंड डिस्ट्रीब्यूशन का एक ऑप्शन दिखाई देता है जिसमें आपको काफी सारे ऑप्शन बताए जाते हैं जिसमें आप अपने हिसाब से ग्रोमेंट को यहाँ पर सेट कर सकते हैं। जैसे आप एक कोई पल्ला बना रहे हैं जिसके अंदर आप चाहते हैं भाई इन चारों कॉर्नर पर आपको यहाँ पर ड्रिल मशीन से हॉल करना है, तो ये ग्रोमेंट आप यहाँ पर आसानी से सेटअप कर सकते हैं एक इक्वल पोजीशन में। इसके अलावा आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको साइज का भी ऑप्शन दिख जाता है जिसके हिसाब से आप अपने ग्रोमेंट के साइज को यहाँ से कम या ज्यादा कर सकते हैं। मार्जिन की बात करें तो आप इसे मार्जिन को भी आप अपने हिसाब से लेफ्ट या राइट में अपने हिसाब से जितना भी रखना चाहें उतना यहाँ पर मार्जिन दे सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर नंबर ऑफ ग्रोमेंट्स की बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं तीन ग्रोमेंट्स आपको ऊपर की तरफ मिल जाते हैं। अगर आप इसे चारों कॉर्नर पर चाहते हैं तो यहाँ से आप अपने हिसाब से जितना भी ग्रोमेंट सेट करना चाहें उतना ग्रोमेंट आप यहाँ पर सेटअप कर सकते हैं। अगर आपको चार ग्रोमेंट चाहिए तो यहाँ पर चार को रखिए। अगर इसमें और भी ग्रोमेंट्स आपको ऐड करने हैं तो इनके ऊपर आप क्लिक करते जाइए, उतने ग्रोमेंट्स यहाँ पर ऐड होते चले जाएंगे।
इसके अलावा इनके बीच का स्पेस भी आप यहाँ पर देख सकते हैं अपने हिसाब से, वर्टिकल या फिर हॉरिजॉन्टल में आप यहाँ पर अपने हिसाब से इसके स्पेसेस को भी कम या ज़्यादा कर सकते हैं। जैसे आप यहाँ पर ओके वाले बटन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये साइज बनकर आ चुका है, जिसकी मदद से मान लीजिए अगर आप कोई ऐसा ऑब्जेक्ट क्रिएट कर रहे हैं जिसके अंदर आपको हॉल पास की मदद से इसे ड्रिल करके वॉल पे सेट करना है, तो इस ऑप्शन का इस्तेमाल करके आप इसे बहुत आसान तरीके से इसे सेट कर सकते हैं। तो दोस्तों इस तरीके से आप layout menu के इन सभी ऑप्शन का यहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को लाइक कमेंट शेयर जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।